दोस्तों, अगर आपने zombie island horror story का पार्ट वन, टू और थ्री अभी तक नहीं देखा है तो सबसे पहले आप उन्हें देख लें, नहीं तो ये स्टोरी आपको अच्छे से समझ में नहीं आएगी। पिछली वीडियो में हमने देखा कि gulli bulli के सामने से दो zombies इनकी तरफ ही आने लगते हैं और gulli bulli वहां से तुरंत भागकर वापस बोट के पास जाने लगते हैं। और वापस आते ही इन्होंने देखा कि वहां शॉन ज़ॉम्बी बनकर खड़ा हुआ था और तभी शॉन gulli bulli की तरफ बढ़ने लगता है और gulli bulli के पीछे खड़े हुए एक ज़ॉम्बी पर हमला कर देता है और वापस खड़ा होकर gulli bulli से कहता है कि मैं अभी भी होश में हूँ gulli bulli, चलो हम जंगल के अंदर चलते हैं और यहाँ से निकलने का कोई तरीका ढूंढते हैं। और ये लोग जंगल के अंदर जाने लगते हैं और तभी उन्हें जंगल के अंदर ही एक घर के बाहर एक गाड़ी दिखाई देती है और ये लोग उस गाड़ी में बैठकर वहाँ से आगे बढ़ने लगते हैं। लेकिन आगे उनको कुछ zombies और उस गाड़ी का मालिक यानी leatherface उनको घेर लेते हैं। चलिए अब आगे की स्टोरी देखते हैं। शॉन अपने सामने इन लोगों को देखकर कहता है कि भाई लोग आके गाड़ी में बैठ जाओ, बाहर बहुत खतरनाक zombies घूम रहे हैं, बाहर तुम लोगों के लिए बहुत खतरा है। बुल्ली कहता है कि शॉन तुम पागल हो गए हो क्या, सामने कोई इंसान थोड़ी ना है, वो सब zombies हैं और ये बीच वाला शायद इनका सरदार है। मुझे लगता है कि हमें यहाँ से तुरंत निकलना चाहिए, वरना ये हमें छोड़ेंगे नहीं। गुल्ली कहता है कि बुल्ली और शॉन हमें बातें बंद करके तुरंत यहाँ से निकलना चाहिए। शॉन कहता है कि तुम चिंता क्यों कर रहे हो gulli bulli, मैं हूं ना तुम्हारे साथ, मेरे होते हुए तुम्हें कुछ भी नहीं हो सकता है, बस अब देखो मेरा कमाल। शॉन ने तो ये कमाल ही कर दिया, लेकिन गाड़ी ऐसे चलाने की वजह से अचानक से गाड़ी बंद पड़ जाती है। शॉन कहता है कि अब ये गाड़ी को क्या हो गया gulli bulli, अब क्या करें हम लोग। बुल्ली कहता है कि अब करना क्या है शॉन, ऐसे गाड़ी उड़ाओगे तो ऐसा होगा ही। गुल्ली कहता है कि तुम दोनों चुप हो जाओ और अब ये सोचो कि क्या करना है आगे, मेरी तो डर के मारे हालत खराब हो रही है। शॉन कहता है कि मेरे पास एक आइडिया है gulli bulli, तुम दोनों गाड़ी से उतर के गाड़ी को धक्का लगाओ और मैं गाड़ी स्टार्ट करने की कोशिश करता हूँ। बुल्ली कहता है कि शॉन इसमें बहुत खतरा है, क्योंकि वो zombies इधर आते ही होंगे और अगर उन्होंने हमें पकड़ लिया तो हम तो मारे जाएंगे ना। मुझे तो लगता है कि हमें गाड़ी में ही छुपे रहना चाहिए या फिर हम इस गाड़ी को छोड़ के यहाँ से भाग चलते हैं। शॉन कहता है कि ये गाड़ी मुझे बहुत पसंद है बुल्ली, मैं इसके बिना नहीं जाऊंगा। लेकिन अरे ये क्या, leatherface तो इनकी तरफ ही आ रहा है।
और बुल्ली उसे देखकर कहता है कि शॉन अब लगता है कि हमारा समय आ गया है, हम लोग नहीं बचने वाले हैं अब। वो देखो पीछे वो zombies का सरदार इधर ही आ रहा है। शॉन कहता है कि बुल्ली असल में उसका नाम leatherface है और वो पता नहीं क्यों लेकिन लोगों को मारता है और वो शायद हमें ही मारने आ रहा है इधर। हमें यहाँ से अब निकल के कहीं छुपना ही होगा। और gulli bulli और शॉन गाड़ी से उतरकर एक जगह छुप जाते हैं और leatherface को आता हुआ देखने लगते हैं। और इधर leatherface गाड़ी के पास आकर आसपास देख रहा है। ये gulli bulli और शॉन को ही ढूंढ रहा है। इधर शॉन कहता है कि ये मेरी गाड़ी के पास क्यों खड़ा है gulli bulli, कहीं ये मेरी गाड़ी को चुरा ना ले। अगर इसने मेरी गाड़ी को चुराने की कोशिश भी की तो मैं इसे मार दूंगा। गुल्ली कहता है कि शॉन हम इस leatherface का कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते हैं, देखो तो कैसे ये हमें पागलों के जैसे ढूंढ रहा है। इसलिए बेहतर यही है कि हम यहीं छुपे रहें और इसके जाने के बाद हम गाड़ी लेके आगे बढ़ जाएंगे। शॉन कहता है कि ठीक है गुल्ली, लेकिन अगर इसने मेरी गाड़ी को छुआ भी तो मैं इसको छोड़ूंगा नहीं। वैसे भी अब मैं और भी ज़्यादा खतरनाक बन चुका हूँ, अब मुझ में और भी शक्तियाँ आ चुकी हैं और मैंने अभी अभी एक ज़ॉम्बी को भी तो मारा था। बुल्ली कहता है कि शॉन वो तो एक मामूली ज़ॉम्बी था, लेकिन ये तो खूंखार दरिंदा है, हमें इससे पंगा नहीं लेना चाहिए, बस चुपचाप यहीं खड़े रहो। और leatherface वहां से अपनी गाड़ी ले जाने लगता है। शॉन कहता है कि ये तो देखो gulli bulli, ये तो मेरी गाड़ी वापस ले जा रहा है, तुम बोलो तो मैं इसे मार कर आता हूं अभी। गुल्ली कहता है कि ठीक है शॉन, जाओ और जीत कर ही वापस आना, पिट कर मत आना। और शॉन उस गाड़ी की तरफ दौड़ने लगता है। और अरे ये तो शॉन की स्पीड काफ़ी ज़्यादा है, शायद शॉन के पास तेज़ दौड़ने की शक्ति भी आ गई है। लेकिन शॉन को इस बात का ध्यान रखना होगा कि कहीं leatherface उसे देख ना ले। और थोड़ी ही देर में leatherface वापस से अपने वेयर हाउस पर पहुंच जाता है और वेयर हाउस के अंदर जाने लगता है। और अरे ये तो वेयर हाउस के अंदर दो लोग और हैं। दोस्तों क्या आप इन दोनों को जानते हैं? अगर जानते हैं तो नीचे कमेंट करके बताएं। चलिए मैं ही बता देता हूँ, ये Jason और मिस्टर मीट हैं। ये लोग शायद leatherface के साथ ही थे यहाँ। Jason leatherface से कहता है कि तुम्हारी गाड़ी कौन ले गया था leatherface, क्या तुम्हें कुछ पता चला और क्या तुमने उन्हें सबक सिखाया कि नहीं?
Leatherface कहता है कि Jason, वो लोग मुझे कहीं मिले ही नहीं, वो जो भी लोग थे वो बीच रास्ते में ही मेरी गाड़ी को छोड़कर कहीं भाग गए, नहीं तो अब तक तो मेरे हाथों से मारे जाते। मिस्टर मीट कहता है कि अच्छी किस्मत है उनकी, नहीं तो तुम्हारे हाथों से किसी का बचना बहुत मुश्किल है। और अरे ये तो शॉन इधर बाहर से ये सब कुछ देख रहा है और लगता है शॉन ये सब देखकर बहुत डर चुका है। इधर gulli और bulli भी भागते हुए शॉन के पास पहुंच जाते हैं और bulli Shawn से कहता है कि तुम अंदर ये क्या देख रहे हो शॉन? शॉन कहता है कि gulli bulli, हम यहाँ पर बहुत बड़ी मुसीबत में फंस चुके हैं। यहाँ leatherface और zombies के साथ साथ Jason और मिस्टर मीट भी हैं और leatherface मिस्टर मीट और Jason से बात कर रहा है। gulli कहता है कि शॉन, हम तो बुरे फंस गए हैं, अब क्या करना चाहिए हमें? शॉन कहता है कि gulli bulli, मुझे भी समझ में नहीं आ रहा है, अगर हमारे पास फ़ोन होता तो बाबा को कॉल लगा लेते हम लोग, लेकिन हमारे पास तो यहाँ फ़ोन ही नहीं है। तभी अचानक gulli bulli Shawn के पीछे कुछ ऐसा देखते हैं जिससे उनके होश उड़ जाते हैं। bulli कहता है कि शॉन ज़रा अपने पीछे तो देखो, अब तो हमारी खैर नहीं। अरे अब ये कौन है? दोस्तों अगर आप इसे जानते हैं तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो दोस्तों अब क्या होगा gulli bulli और शॉन के साथ? ये लोग तो अब बुरे फंस चुके हैं, क्या ये लोग अब यहाँ से बचकर निकल पाएंगे? ये देखेंगे हम इस कहानी के अगले भाग में। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को अभी एक लाइक कर दें और नीचे लाल कलर के सब्सक्राइब के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही नोटिफिकेशन बेल को भी दबा दें ताकि जैसे ही मैं इसका नेक्स्ट पार्ट अपलोड करूं तो आपको तुरंत पता चल जाए।